तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा। ढूंढता है तो किसका सहारा? ढूंढता है तो किसका सहारा?
नमस्ते। एक प्रश्न है या एक विषय है कि जो हम लोग आजकल पैंडेमिक देख रहे हैं कोरोना का, कोविड नाइन्टीन का, तो उसका योग के रूपांतरण के योग से क्या संबंध है, किस प्रकार का चैलेंज वो हमें दे रहा है। इसको हम कई दृष्टि से देख सकते हैं, लेकिन पहली चीज हमें ये समझनी है कि कोई भी चीज को देखने का एक बड़ा सीमित व्यक्तिगत दृष्टिकोण होता है और एक दूसरा व्यापक दृष्टिकोण होता है। तो योग में जो पहली चीज हम लोग सीखते हैं कि व्यक्तिगत दृष्टिकोण से निकलकर व्यापक दृष्टिकोण में देखना। व्यक्तिगत दृष्टिकोण का अर्थ ये हुआ, मुझे कोई बीमारी हुई तो मैंने उसका इलाज ढूंढ लिया, बीमारी ठीक हो गई, मैं बहुत खुश हो गया, भगवान को मैंने थैंक यू बोला, डॉक्टर को थैंक यू बोला। फिर उसके बाद मुझे दूसरी बीमारी हुई, फिर मैंने उसका इलाज ढूंढ लिया। इस प्रकार से मैं अपने जीवन में चल रहा हूं। ये व्यक्तिगत दृष्टिकोण है। और व्यापक दृष्टिकोण ये है कि संसार में बीमारी क्यों है, रोग क्यों है, अंधकार क्यों है। तो ये व्यापक दृष्टिकोण से जब हम देखते हैं तो चीजें अलग ढंग से हम उनको देखते हैं और अलग ढंग से उनका उपाय ढूंढते हैं। क्योंकि यदि केवल हम व्यक्तिगत रूप से उसको देखेंगे, व्यक्तिगत रूप से उसको समझने की चेष्टा करेंगे, तो हम कभी भी उसका समुचित इलाज नहीं ढूंढ पाएँगे। हमारी ये अवस्था होगी कि चारों तरफ एक प्रकार का जाल है। अगर हम इसको देखें प्ले ऑफ फोर्सेस की दृष्टि से, तो ये सृष्टि जिसमें हम अभी जी रहे हैं, वो पृथ्वी की जो अभी की अवस्था है, उसमें एक प्रकार का जाल है जिसमें बहुत सारे प्राणी, सारा जीवन उलझा हुआ है, केवल व्यक्ति का जीवन नहीं है। और अगर हम केवल व्यक्तिगत दृष्टिकोण से देखेंगे तो हम ये देखेंगे कि हम इस जाल में रहते हुए कैसे अपने आप को बचा लें। परंतु व्यापक दृष्टिकोण तो ये है, और योग रूपांतरण योग की दृष्टि से अगर हम देखें तो ये जाल जो लोअर नेटवर्क ऑफ फोर्सेस है वो एक हायर ल्यूमिनस नेटवर्क में बदल जाए। यानी कि जो जो बॉन्ड्स है जिनको हम जैसे अगेन हम पुराने योग के और रूपांतरण योग की दृष्टि से देखें तो पुराने योग में हर चीज़ को एक बंधन है बंधन है बंधन है, इसको काट दो और चले जाओ। लेकिन इस योग में इसी बंधन को धीरे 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 इनटू गोल्डन बॉन्ड्स, सात्विक गोल्डन बॉन्ड नहीं, डिवाइन बॉन्ड्स, उसमें रूपांतरण करना, ये एक बहुत अद्भुत चीज़ है। चाहे वो मानवीय संबंध हो या संसार के साथ हमारा संबंध हो, तो ये सारी चीज़ें एक लार्जर स्केल से हमें देखनी होंगी। और वास्तव में ये वायरस हम लोगों को चाहे अनचाहे एक सूत्र में जोड़ रहा है। अनफॉर्चुनेटली किस तरह के सूत्र में? भय के कारण। पर मनुष्य को ये पता चल रहा है कि हम इस पर अकेले कार्य नहीं कर सकते हैं। तो एक कॉमन एक्शन में सब लोग जुड़ गए हैं एक बड़े विचित्र ढंग से। और कई लोग परेशान हो रहे थे कि एक और देखो वर्ल्ड वार होने की संभावना एक और ये है, लेकिन वास्तव में इस वायरस ने कुछ समय के लिए कम से कम टाल दी है ये संभावना, क्योंकि लोग अभी व्यस्त हो गए हैं दूसरी <laughs> समस्या में और शायद एक गहरी दृष्टि डेवलप होगी। खैर, इसके पहले कि हम किसी चीज के प्रति प्रतिक्रिया करें, हमारा पहला टास्क ये होना चाहिए टू अंडरस्टैंड करेक्टली। हम लोग क्या करते हैं, हम अंडरस्टैंडिंग किए बिना प्रतिक्रिया करते हैं। यानी वायरस है ये, हम, हमने स्वीकार कर लिया कि वायरस है, साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग है उसकी, और अब प्रतिक्रिया हम स्पिरिचुअल करना चाहते हैं कि ठीक है, हम अपने अंदर भय नहीं लाएँगे, हम ये नहीं लाएँगे, हम अपने आप को प्रोटेक्ट करेंगे, या साइंटिफिक प्रतिक्रिया करना चाहते हैं, हाथ को धोएँगे, मुँह पर मास्क पहनेंगे, इत्यादि इत्यादि। लेकिन पहला स्टेप ही हमारा गलत है। वायरस क्या है और वायरस से भी ज्यादा, इससे भी बड़ा प्रश्न जो हम लोगों को करना चाहिए, ये प्रश्न भी करेंगे, लेकिन इससे भी बड़ा प्रश्न कि संसार में रोग क्यों है, मृत्यु क्यों है, इसका ओरिजिन कहाँ है। और जब हम इसके ओरिजिन में जाएँगे तो हम देखेंगे कि ये वायरस तो एक छोटी सी चीज है, और अगर हम इसके ओरिजिन पे जाकर के चीजों को नहीं ठीक करेंगे तो ये रूप बदल के आएगा। हमारे बहुत सारे स्क्रिप्चर्स में कहानी है, रक्त बीज की कहानी है कि आप उसको जितना मारते थे उसके एक एक रक्त की बूंद से एक रक्त बीज आ जाता था। यानी आप जितना मारते जा रहे हो बढ़ता चला जा रहा है। क्यों बढ़ता जा, चला जा रहा है? क्योंकि उसका जो मूल है उसको हम टैकल नहीं कर रहे हैं, और जब हम उसको देखेंगे तभी उसका परमानेंट रेमेडी हमें मिलेगी। तो इसी प्रकार से सबसे पहले हमारे अंदर आनी चाहिए राइट परसेप्शन, राइट क्वेश्चन पहले रेस करना चाहिए। लोग क्वेश्चन कर रहे हैं क्या है वायरस, ये क्वेश्चन गलत है अपने आप में। <laughs> पहले हमें ये ढूंढना है कि रोग क्या है, रोग क्यों होता है, कोई भी रोग क्यों होता है, ये एक कॉमन फैक्टर है। तो उसमें हमारे पास, हम लोग बहुत फॉर्चुनेट हैं, परसेप्शन दो प्रकार का होता है, एक जो हम किताब से पढ़ते हैं और दूसरा होता है जो हम किताब से पढ़ने के पर्यंत डेवलप करते हैं। केवल किताब से पढ़ना पर्याप्त नहीं है, क्योंकि अगर हमने किताब में पढ़ लिया कि एक सूक्ष्म आवरण होता है, माता जी बताती हैं कि रोग क्यों होता है, कोई भी रोग क्यों होता है, क्यों? क्योंकि हमारे अंदर जो एक ओरिजिनल सुरक्षा कवच है जो भगवान ने देकर भेजा है, उसमें भेदन होता है। <clears throat> और ये सुरक्षा कवच हमें दिया गया है संसार की अनेकों शक्तियाँ कोई भी प्रवेश करेंगी हमारे शरीर में, जैसे हमारी स्किन होती है, वैसे स्किन के बाहर एक सूक्ष्म आवरण है और उसको पहले उनको पेनिट्रेट करना है। तो यदि हम ये जान जाएँ कि ये पेनिट्रेट कौन सी चीजें जो पेनिट्रेट करती हैं, कैसे पेनिट्रेट करती हैं, कैसे वो उसमें भेद करती हैं, हम इसको कैसे सुदृढ़ रखें, तो हम केवल कोरोना वायरस नहीं, हम जीवन में ना जाने कितनी सारी विकट चीजों से निकल जाएँगे बिना टच हुए। ये पहली चीज है कि रोग क्यों है। तो माँ बताती हैं, एक दो चीजें बताती हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट है। एक बताती हैं कि डिसइक्विलिब्रियम है, डिसहारमोनी है, हमारे अंदर सामंजस्य का अभाव है। और ये अगर हम देखें वायरस ये क्यों आया है, हमारे अब व्यक्तिगत जीवन और संसार के जीवन के बीच एक असामंजस्य है। ये असामंजस्य के रूट में क्या है, हम देखते हैं कि वही, वही प्रॉब्लम है जिसके कारण सारे प्रकार के वेरियस लेवल्स पे हमारे रोग आते हैं। और वो क्या है, असामंजस्य कौन पैदा करता है? असंतुलन, ईगो। ईगो क्या चाहती है? सब चीज मेरे लिए। तो अगर हम देखें पिछले 200-300 साल से और जो बढ़ता जा रहा है पिछले कुछ वर्षों में, डिकेड्स में, उपभोक्तावाद, ये चीजें किस लिए? मेरे एंजॉय करने के लिए। अब एक पूरी फिलॉसफी एक इस प्रकार की, अनफॉर्चुनेटली रिलीजियस फिलॉसफी के नाम से, भारतवर्ष में ये नहीं रहा है, सनातन धर्म में ये भाव कभी नहीं था, सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे संतु निरामया। किंतु ऐसी फिलॉसफीज हैं, रिलीजियस फिलॉसफीज, जो ये कहती हैं कि भगवान ने मनुष्य को बनाया और ये सारे जो बदाएँ, जो जीव जंतु, इनको मनुष्य को एंजॉय करने के लिए बनाया। और वो इस हद तक चले जाते हैं कि पुरुषों को स्त्री को एंजॉय करने के लिए बनाया, इस हद तक चले जाते हैं, माने इसकी कोई सीमा नहीं है। तो जब इस प्रकार की विकृत मानसिकता से, क्योंकि ये विकृति है, यानी एक एक्सट्रीमली ईगोसेंट्रिक एटीट्यूड, उसका, उसके कई परिणाम होते हैं। एक ये भी परिणाम होता है कि भगवान, भगवान ने सृष्टि बनाई हमारे अहंकार की पुष्टि के लिए, भगवान से भी हमारे संबंध अहंकार से जुड़ता है, मेरे लिए क्या होगा, मेरे, मेरा क्या लाभ होगा, मुझे क्या मिलेगा, इत्यादि इत्यादि। तो जब हम इस प्रकार से संबंध जोड़ते हैं सृष्टि के साथ, मानो सृष्टि केवल हम, हमें केंद्र में रख के बनाई गई है, तो हम धीरे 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 एक असामंजस्य के रूप में ओर चले जाते हैं। साधारण सा उदाहरण ले लें कि जन्म से हमको ये सिखाया जाता है अनफॉर्चुनेटली। तो अब उसका क्या होता है, हम किन लोगों को अपने पास मित्र बनाते हैं जो हमारे अहंकार की तुष्टि करते हैं, जो फ्लैटर करते हैं हमको। हम क्या चीजें फॉलो करते हैं जिससे हमारे अहंकार का साम्राज्य बढ़ेगा। हम उन चीजों के पीछे जाते हैं जो हमारे ईगो को पोषित करेंगी। और इस, इस प्रयास में हमारे भीतर कोई और चीज है जो सच्ची है, वो धीरे धीरे स्टाइफल होती जाती है। अब देखिए सारा जो सिविलाइजेशन डेवलप हुआ लेफ्ट ब्रेन के आधार पर, क्योंकि उसका प्रयोजन क्या था? फिर कमर्शियल इंडस्ट्री, सारा प्रयोजन ये था centred around satisfaction of ego and desire. तो उसका दुष्परिणाम आज नहीं तो कल होना था, इस रूप में होता, दूसरे रूप में होता, कोई और कैटेस्ट्रफी होती, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। पर असंतुलन, और इस असंतुलन का एक कारण होता है ईगो ऑपरेटिंग सिस्टम, ईओएस। तो अब इसको करेक्ट कैसे कैसे किया जाए? तो एक नया ऑपरेटिंग सिस्टम है हमारे अंदर, लेकिन हमने उसको एक्टिवेट नहीं किया है, और वो है एसओएस। तो ईगो ईगो ऑपरेटिंग सिस्टम की जगह soul operating system, spirit operating system, put it in whatever way. तो ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है ये क्या है? ये यूनिवर्स के रिदम के साथ अपने आप को ट्यून करता है। कल भी इसकी बात हो रही थी कि हम क्या करें जीवन में। लोग अक्सर ये एक प्रश्न करते हैं, ये प्रश्न आता ही क्यों है? मुझे तो समझ नहीं आता कि ये प्रश्न क्यों आता है। ये प्रश्न इसलिए आता है क्योंकि हमारा जो ओरिजिनल एसओएस है वो करप्ट हो चुका है बचपन से। बचपन के पहले भी बच्चा गर्भ में ही है, उसका भविष्य डिसाइड हो गया है, माँ बाप ने डिसाइड कर दिया है कि क्या करेगा। तो उसको अपने उस रियल जो स्वधर्म है जिसके थ्रू वो यूनिवर्स के साथ ट्यून होगा, रिद्म में आएगा, वो सब फाइल करप्ट हो गई है। जो बचा खुचा रहता है वो टीचर पूरा कर देते हैं, जब वो क्लासरूम में जाता है तो वो और पूरा। तो जब तक वो बाहर आता है इन सबसे तो टोटली एक कंफ्यूज डिसोरिएंटेड व्यक्ति है, लेकिन उसको ये महसूस हो रहा है कि मैं जानता हूँ। ये बहुत भयानक अवस्था है। अज्ञानी जो जानता है वो अज्ञानी है, कोई समस्या नहीं है, लेकिन अज्ञानी जो ये समझता है कि मैं ज्ञानवान हूँ, बड़ी भयानक समस्या है। ये हमारी शिक्षा हमारे अंदर ये पैदा करती है। तो ये हमको अपना ऑपरेटिंग सिस्टम बदलना है। दूसरा, हमको वे उपाय करने हैं जो हमको सुदृढ़ कर सकें किसी भी अवस्था में। अब ये एक उपाय है जिसके बारे में माताजी बताती हैं और इसको हम लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं। कई बार हमने देखा होगा कि बीमारी, अगर लोग ध्यान से देखें तो बीमारी के पहले अगर हम स्टडी करें अपने आप को, अक्सर लोग ये पूछते हैं ना कि तबीयत खराब हो गई, तुमने खाना कहाँ खाया था, किससे मिले थे। आजकल ये भी हो रहा है आइसोलेट। बड़ी विचित्र बात है कि यही आश्रम के कंटेक्स्ट में बड़े इंटरेस्टिंग ऑब्जर्व कर, केवल ऑब्जर्व कीजिए आप वैज्ञानिक ढंग से, डोंट गो इन टू ये किताब में लिखा, जस्ट ऑब्जर्व। एक जो पहला केस हुआ था उसके संपर्क में जो 10-12 लोग इंटीमेटली आए थे, ट्यूब दे रहे थे, ये दे रहे थे, और 40 लोगों का टेस्ट हुआ था, उनमें से एक भी कोरोना नहीं निकला था। ये एक तथ्य है। एक दूसरा तथ्य है कि अब जो 4-5 लोगों को, 5-6 लोगों को कोरोना निकला या ज्यादा, आप आश्चर्य करेंगे, ये मैं फैक्ट बता रहा हूं, नाम नहीं ले रहा हूं किसी का, वो ऐसे लोग हैं जो बाजार नहीं जाते, कहीं नहीं जाते, वो केवल एक रंग का कपड़ा पहन करके, ये फैक्ट है। अब आप बोलिए उनको कैसे हो गया? वो कभी किसी, उनका कोई संगी साथी नहीं जिसके साथ वो घूमने जा रहे हैं, अगर है भी कोई तो अपना कोई एक वो है, उनमें से दो लोगों को तो मैं जानता हूँ वो बिल्कुल अकेले अपना घूमते हैं, पूरा सब कुछ सिखाए हुए तरीके से करते हैं। कोरोना कहाँ से आ गया? तो ये ऑब्जर्व जब हम करते हैं तब हमारे अंदर एक करेक्ट परसेप्शन, तो क्या चीज है, कहीं ना कहीं उस चीज का भेदन हुआ उस सुरक्षा कवच का। कैसे भेदन हुआ उसका, हम लोग आएँगे अभी बाजार पे, ले, लेकिन उन सब चीज को करेक्टली समझे। तो अगर हम अपने आप को देखें कि बीमारी कब होती है, रोग कैसे, तो हम ध्यान देंगे तो देखेंगे कि फिजिकल अवस्था से कहीं अधिक हमारी मनोवैज्ञानिक अवस्था। और मनोवैज्ञानिक अवस्था में माता जी ये बताती हैं कि ये जो सुरक्षा कवच है ये दो चीजों से बनता है। एक है फिजिकल। फिजिकल का मतलब ये कि समुचित आहार, बैलेंस डाइट, समुचित निद्रा, समुचित एक्सरसाइज। ये अब वेल नोन है कि एक्सरसाइज से आपकी इम्यूनिटी बढ़ती है। अब देखिए, यदि ये सच है, जो साइंटिफिक फैक्ट है, तो कहाँ तक कमरे के अंदर कंप्लीट आइसोलेशन उचित है? ये आप विचित्र चीज, यानी आप बीमार हो, ठीक है, आप दूसरों को ट्रांसमिट नहीं करोगे, ये एक विचार है, लेकिन आपने कंप्लीटली शट कर दिया कॉन्टैक्ट्स को भी, यानी उनके पास जो अवसर था अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने का, वो भी आपका खत्म हो गया। तो ये, ये जब हमारी परसेप्शन फियर ड्रिवन होती है, अभी क्या हो रहा है, हमारी राइट अंडरस्टैंडिंग क्यों नहीं चल रही है? फियर ड्रिवन। फियर ड्रिवन क्या होती है? नहीं नहीं, अगर जाओगे एक परसेंट चांस है, दो परसेंट की आप किसी को इन्फेक्ट कर दोगे, यही है ना रिस्क। तो ये फियर ड्रिवन अंडरस्टैंडिंग है। पर अगर ऑब्जर्व करोगे तो देखोगे कि यदि हम समुचित लोगों को क्या सिखाना चाहिए कि समुचित आहार लें, समुचित निद्रा लें। समुचित निद्रा की डेफिनेशन <laughs> ये नहीं दस घंटे में सो रहा हूँ, समुचित निद्रा दस घंटे सोएँगे तो शरीर तमस में चला जाएगा, तो वो दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम ऑपरेट होगा, तो वो एक अलग प्रकार का इम्बैलेंस है। <clears throat> सिक्स सेवन आवर्स अगर आप ठीक से निद्रा लेंगे, इट्स गुड एनफ ज्यादातर लोगों के लिए। और एक्सरसाइज करें half hour to forty minutes, it's good enough daily. अगर आप वॉकिंग करते हैं तो आपका शरीर टोन्ड अप होता है। लेकिन ये एक एस्पेक्ट है आपके सुरक्षा कवच को बनाने के लिए। आहार के बारे में बहुत सिंपल है, neither too much not too less. Actually जो गीता की जो गोल्डन मैक्सिम कही गई है, युक्त आहार विहार से, आपको उसका दूसरा लेवल ऑफ मीनिंग भी है कि जब हम खा रहे भोजन को तो भगवान को इन्वोक करके, अब देखिए ये हिस्ट्री लेते हैं, स्पिरिचुअल उसमें भी हिस्ट्री लेते हैं, कल क्या खाया था, तो अब मैं देखता हूं कि लोग कहते हैं कुछ नहीं खाया था, यही डाइनिंग रूम का खाना खाया था। तो आपको पूछना चाहिए कि किस, किस अवस्था में खाया, ये प्रश्न कोई नहीं करता। किसके साथ खाया, ये प्रश्न कोई नहीं करता। क्या विचार चल रहे थे जब खाया था, क्या आपने उस खाने को ऑफर किया था। ये सारी चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी हमारी मनोवैज्ञानिक अवस्था उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी कि हमारी फिजिकल अवस्था। तो माँ कहती है एक और तो फिजिकल कंडीशन, फटीग अगर है तो ये एनवेलप वीक हो जाता है, फिजिकल कंडीशन। दूसरी ओर साइकोलॉजिकल कंडीशन। तो साइकोलॉजिकल कंडीशन में माँ कहती है अगर आपके अंदर एक चीयरफुलनेस है, चीयरफुल ऑप्टिमिज्म, ठीक है, चीयरफुल ऑप्टिमिज्म एक लोग कहते हैं ना, नहीं अंध ऑप्टिमिज्म, ये अंध ऑप्टिमिज्म नहीं है। अंध ऑप्टिमिज्म एक ईगो से जन्म लेती है। अंध ऑप्टिमिज्म क्या है कि अरे मुझे कुछ नहीं होगा, यहाँ अहंकार है, बोस्टिंग है, अरे मैं नहीं मास्क पहनूँगा, देखूँगा क्या होगा, ये अहंकार है, ये आपके अंदर छेद करेगा, दूसरे तरह का छेद करेगा। लेकिन ये कि क्यों होगा कुछ, भगवान है, हमारी सुरक्षा में खड़े हैं, हम सही उचित जीवन जिए, जीवन को गुडविल से भरे रहे। यदि हमने संसार में सबको सद्भावना दी है तो क्यों हमारे साथ बुरा होगा। एक बड़ी सुंदर बचपन में हम लोग ये चीजें सीखे, सीखते थे जो बड़ी अनफॉर्चुनेटली विस्मृत हो गई हैं। हमें हमारे पेरेंट्स ही कहते थे, बेटा तुमने अच्छा किया है, सबके साथ अच्छा करो, तुम्हारे साथ क्यों बुरा होगा। <laughs> तो ये बहुत अच्छी चीज थी कि ठीक है तुम अच्छा करो, क्यों बुरा होगा। और तब ये दृष्टि बात भी आती है कि जिसको हम बुरा कहते हैं वो भी बुरा नहीं है, वास्तव में ये हमारी सीमित दृष्टि है। तो हम उसको, हम कहते हैं मृत्यु, मृत्यु क्या है, मृत्यु से डरे भागे, क्यों हम कहते हैं कि मृत्यु बुरी है? आफ्टर ऑल आपका कंप्लीट ऑर्गन ट्रांसप्लांट है, नया जी, free of cost by the way, और नया जीवन है, नई उमंग है, नई तरंग है। मृत्यु से भी क्यों हम भयभीत होते हैं? रोग, आप आइसोलेट हो जाते हो, हम क्यों भयभीत होते हैं उससे? क्या आइसोलेशन इतनी बुरी चीज है? हमारी जीवन की गति बदल जाती है। तो इस तरह से अगर हम देखें तो हम, हमारी साइकोलॉजिकल स्टेट, माँ कहती है चीयरफुल ऑप्टिमिज्म। दूसरा फेथ, करेज। करेज एक बहुत बड़ी चीज है, जो करेज एक अग्नि के समान है जिसके आसपास कई चीजें नहीं भटक सकती हैं। और उसके कंट्रास्ट में कौन सी चीजें हैं जो इसमें छेद करती हैं, जो आजकल घूम रही हैं। तो हमें प्रश्न ये नहीं करना चाहिए। कई बार लोग पूछते हैं कि वायरस कब जाएगा, सूत सेयर की तरह। तो मैं कहता हूँ भविष्यवाणियाँ बहुत हो गई, लेकिन वायरस तब जाएगा, अब जो स्थिति है, वायरस तब जाएगा जब भय चला जाएगा मनुष्य के हृदय से। भय रहेगा तो वायरस रहेगा। अब ये तो <laughs> ये नारद मुनि की भविष्यवाणी जैसी है कि कंस का राज्य कब खत्म होगा, जब एक बच्चा पर्वत को उठा लेगा तो कंस का राज्य समाप्त हो जाएगा। ये क्या हमें दिखा रहा है? मास्क पहन करके कौन है पीछे? अगर स्पिरिचुअल कॉन्शियसनेस की दृष्टि से देखें तो सब मास्क के पीछे हमको क्या देखना है? भगवान को देखना है। ये भारतवर्ष की Shri Aurobindo essays on the Gita में बताते हैं कि भारतवर्ष में सनातन धर्म में कई बड़ी बड़ी अद्भुत सुंदर बातें हैं। एक सुंदर बात क्या है, हम मृत्यु के पीछे भी किसको देखते हैं? काली। हम काली, ठीक है, काली तो गॉडेस है जो पूरा प्रलय मचा दे। कृष्ण, गीता का ये पार्ट मुझे बहुत अद्भुत लगता है कि श्री कृष्ण किस रूप में सामने आते हैं, जो हमेशा मनमोहना <laughs> इत्यादि, चक्रधारी, चक्रधारी भी नहीं कहते अपने आप को कि मैं चक्रधारी हूँ, कहते काल हूँ मैं, तुम्हारा विनाश करने आया हूँ। क्या बता रहे हैं श्री कृष्ण?
कह रहे कि काल भी तुम्हारे सामने आए तो मेरी मुस्कान को देखो। तो जब तुम ढूंढ लोगे ना, जैसे वो छुपन छुपाई का खेल, कृष्ण जी, ये क्या आप ये रूप धर के हमारे सामने क्यों आ रहे? तो क्या कहेंगे, पहचान लिया तूने? लेट द मास्क डाउन तो ये एक दृष्टि हमको डेवलप करनी है कि हर चीज़ के पीछे, हर एक अवस्था के पीछे हमें उस एक को देखना है। ये मास्क है और जब तक हम मास्क से उलझे रहेंगे तो प्रकृति तो कितने मास्क बनाती है भगवान को छुपाने के लिए। अनगिनत। एक वायरस से परेशान हो रहे कितने मास्क, कितने वायरस उसके अंदर, चाहे इस लैब में, उस लैब में, वो एक अलग चीज़ है, वो बनाएगी। और रूट में क्या होगा, वही चीज़ होगी, ईगो, ग्रीड, उसको आप टैकल नहीं करेंगे तो असंतुलन होता रहेगा। तो इंडिविजुअल संतुलन यानी एक हारमोनियस लाइफ, सुंदर जीवन, भयमुक्त जीवन। अब लोग कहते हैं नहीं भय तो आएगा, नेचुरल है। क्यों नेचुरल है? किस चीज़ का भय? मृत्यु। क्या कोई पहली बार कोई चीज़ घटना घट रही है? आश्चर्य था मुझे अस्सी साल के लोग भी मृत्यु। अरे कोई पहली बार घटना घट रही है, केवल आपके साथ घट रही है तो आप डरे हुए हो, समझ आता है। जो घटना जीवन के साथ जुड़ी हुई है, असंख्य बार जड़ चुकी। मौलाना रूम का एक बड़ा सुंदर एक बड़े इवोल्यूशनरी मिस्टिक थे। तो कहते, मैं मरने से क्यों डरूं? जब मैं पत्थर मरा तो पेड़ बना, पेड़ मरा तो पुष्प बना, पुष्प मरा तो कीट पतंगा, कीट पतंगा मरा तो मैं पशु बना, पशु मरा तो मनुष्य बना, मैं मरने से क्यों डरूं? तो एक इवोल्यूशन हो रहा है। डर इससे होना चाहिए कि हमने जीवन कैसा जिया। प्रश्न ये पूछना चाहिए, प्रश्न ये नहीं कि मृत्यु के बाद क्या होता है, कोई हमको बता दे। प्रश्न ये होना चाहिए कि हमने जीवन कैसा जिया, ताकि जब हमारे सामने खड़ा हो जो भी सींग वाला यमराज, मर्सिडीज बेंज में या भैंसे में या जो भी अपग्रेड हुआ होगा ना उनका भी वर्जन, तो हम उनसे कहें कि कम, आप कौन हो? हम यमराज हैं, आपका यहाँ क्या काम है? हम यम करते हैं, यम यानी आप सब चीजों को रिस्ट्रेन करते हैं। तो आप कहेंगे हमने तो स्वयं अपने जीवन में स्वयं रिस्ट्रेंट करके हमने जीवन जिया है, राइट रिस्ट्रेंट, नॉट. तो आपकी यहाँ जरूरत नहीं है। तो कौन चाहिए हमको? भगवान चाहिए। भगवान आए, हम जाए आराम से उनके साथ। अगर, अगर सारे जीवन हमने भगवान का स्मरण, गीता में कितनी सुंदर बात कही गई है, ये क्यों हम भूल जाते हैं कि मरण कैसे मृत्यु का वर्ण करना चाहिए। आप देखिए कितनी अच्छी बात है। गीता बहुत ज्यादा इस मेटाफिजिक्स में नहीं जाती है कि मृत्यु के बाद आप किस लोकों से जाते हैं, प्रेत लोक, मनोलय, इसमें नहीं जाती है, प्रैक्टिकल बुक है। तो क्या कहती है, मृत्यु जब आती है तो आप कैसे वर्ण करें, तो कैसे आप वर्ण करेंगे मृत्यु को?
उसमें उसके पहले एक श्लोक आता है, श्री अरविंद इसको बताते हैं कैसे मृत्यु को वर्ण करें, ये डिपेंड करेगा आपने जीवन कैसे जिया है। तो जीवन कैसे जीना है, रिमेंबर एंड ऑफर, मुझे याद करो, युद्ध कर, जीवन युद्ध है। तो क्या होगा जब मृत्यु का समय आएगा, पूरे लाइफ तूने यही किया है, <laughs> भगवान भगवान भगवान, माँ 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 माँ, कृष्ण कृष्ण कृष्ण, तो आप मृत्यु के समय क्या होगा, आप कुछ और थोड़ी सोचोगे। लेकिन अगर आपने गीता को तो पढ़ लिया कि मृत्यु के समय हमको ये करना है, आपने गीता पॉकेट में भी रख ली, लेकिन जब मृत्यु आएगी तो चूँकि सारे जीवन आपने मैं, मेरा बच्चा, मेरे संबंधी, मेरी चेयर, तो उस समय भी क्या आएगा, मेरी चेयर पे कौन बैठेगा, मेरा पैसा किसके पास जाएगा, मेरे उनका की, क्योंकि आपने पूरे जीवन, आप Gita you have it in the pocket, but it's in the pocket, क्योंकि वो आपके जीवन में उतरी नहीं। एक वाक्य अगर हम उतार ले तो मृत्यु से क्यों भय होगा? इट्स ए चेंज ओवर। और चेंज ओवर से क्यों हमको भय, जब चेंज ओवर के पीछे एक भागवत विधान है। और जैसी गीता कहती है अगर भागवत विधान नहीं है तो क्यों डर, मिट्टी थी मिट्टी में चली गई, there was no soul, so why be afraid. और अगर है तो फिर वाई फियर, तो भगवान ने ले जाएँगे हमको, दोबारा लाएँगे, अपने अच्छे, अ, ढंग से लाएँगे। तो हम क्यों डरते हैं? और डर के हमारी रिस्पॉन्सेज, जो रिस्पॉन्सेज भय से प्रकट होती हैं, they are the worst kind of responses. और इसके एक प्रैक्टिकल उदाहरण मैं दे रहा हूँ। लोग कोरोना वायरस में कई बार लोग क्यों मृत्यु हो रही है, अब लोगों को पता चल रहा है, आप सबको पता होगा आजकल लोग स्टीरॉइड यूज करते हैं। कई बार उन्होंने देखा कि ये लाभ करता है। स्टीरॉइड तो क्यों दे रहे हैं इन्फेक्शन में, तो, अ, कब दिया जाता है, जब ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स होती है। भय और पैनिक में क्या हो रहा है कि हमारी जो व्हाइट ब्लड सेल्स हैं वो कंफ्यूज्ड हैं। कैसे कंफ्यूज हो जाती हैं कि वो सामने एक गुंडा खड़ा था सड़क का, जिसको आप ही थप्पड़ मार के सॉर्ट आउट कर सकते थे, आपने पूरी एक सेना निकाल बुला लाए, न्यूक्लियर बॉम्ब से आप एक मच्छर को मारना चाह रहे हो, तो ये कुछ इस तरह की बात है। तो शरीर के अंदर पैनिक और भय के कारण ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स होती है। वो रिस्पॉन्स इन एडिशन, क्योंकि वो रिस्पॉन्स सेल्स को डिस्ट्रॉय करती है, उसका काम यह है कि वायरस को पकड़ के, लेकिन अब खूब सारी सेना है तो क्या करेगी? आप जैसे आपने देखा होगा ना, कलकत्ते में कई प्रचलित था कि भीड़ है, कोई किसी को मार रहा है लोग भीड़ में, तो आपने पूछा क्या हुआ क्या हुआ, कुछ नहीं कुछ नहीं, दो थप्पड़ मारे लोग, तो बिना पूछे लोग अच्छा मैं भी मार दूँ, बदमाशी होगा, वो बेचारा अच्छा व्यक्ति है, ये क्राउड मेंटालिटी। तो हमें राइट रिस्पॉन्स देने के लिए हमारे अंदर की अवस्था अच्छी होनी चाहिए। तो श्री अरविंद क्या कहते हैं, what should be your state when you are suffering from an attack of flu. Shri Aurobindo का लेटर है एक्चुअली फ्लू के लिए है। कहते हैं रिमेन क्वाइट।
जब आप क्वाइट होगे तो आपकी रिस्पॉन्स सही होगी, इवन बॉडी की रिस्पॉन्स। और अगर आप एक्साइटमेंट में रहेंगे, अब एक्साइटमेंट देखिए कैसे डेवलप होता है, रोज वो ग्राफ और आता है, कोविड ट्रैकर, पौंडीचेरी न्यूज, <laughs> ये एक और नया खिलौना, अब रोज लोग देख रहे हैं, 480 हो गए, अरे बहुत फैल रहा है। <laughs> ठीक है, संसार में ईगो का बीज फैल रहा है, उसकी कोई चिंता नहीं। कोविड ट्रैकर क्या जरूरत है? अब इससे क्या हो रहा है, एक्साइटमेंट, डिस्कस कर रहे हैं, इसमें एक्साइटमेंट, स्थिरता नहीं है, शांति नहीं है, क्वाइट्यूड नहीं है, तो भगवान की फोर्स को एक्ट करने में कठिनाई होती है। माता जी एक जगह कहती है, अगर तुम्हारे अंदर क्वाइट्यूड है और फेथ है तो ग्रेस इमीडिएटली काम करती है। और अगर रेस्टलेसनेस है और एक्साइटमेंट है कि माँ को मैंने बुलाया तो है, पता नहीं सुना कि नहीं सुना, आएँगी कि नहीं आएँगी, फिर आप क्या कर रहे हो, मॉनिटर कर रहे हो मेरा बुखार। तो आपका बुखार था 101 जब आपने माँ को डाकना शुरू किया था, 6 घंटे बाद हो गया 103। तो मन में विचार आ रहा है शायद पता नहीं सुनती है कि नहीं। अब क्या किया आपने, आपने समझे ही नहीं डिवाइन का एक्शन। इसी तरह वो शमन करते हैं। क्या पता ये बुखार आपके वायरस को मार देगा। I am just giving an alternate hypothesis, ये केवल एक क्या पता कहने के लिए नहीं कह रहा हूँ मैं। लेकिन हम अब क्या हुआ, मन के अंदर डाउट आ गया। बीच में आपका एक मित्र आ जाता है, मित्र तो आएगा नहीं कोरोना के समय, फोन कॉल, कोई कहता है लोग पूछ रहे थे क्या क्या है, अरे आपको बुखार हो गया, हाँ हो गया, बहुत बार होता है, आपको ये भी हो गया, अच्छा भगवान आपको ठीक रखे। अब उसमें भी भय है, अच्छा बाकी समय भी तो भगवान ठीक रखे, केवल मुझे वायरस के समय क्यों ठीक रखे। इतना हर चीज में एक चारों तरफ से एक्साइटमेंट, एक जिसको कहते हैं ना गॉसिप न्यूज, सब जगह वो मालूम है इनको क्या हो गया है। अच्छा, इसमें एक बैडविल भी होती है। तो अब श्री अरविंद हमें बताते हैं कि इस वायरस के पीछे तीन चीजें होती हैं। कोई भी वायरस जो आपको अटैक करता है, आपको तीनों लेवल पर इसको काउंटर करना है। पहली चीज होती है एक मटेरियल, हर चीज का एक संसार में मटेरियल माध्यम है। तो मटेरियल कहाँ से मिलता है वायरस का? जो डिसइंटीग्रेटेड वाइटल होता है। इसकी बात हम लोग पहले कर चुके हैं, तो उसमें मैं नहीं जा रहा हूँ। कसाई खाने में कुछ ऐसी जगह होती है जहाँ डिसइंटीग्रेटेड वाइटल फिजिकल के किसी तत्व को जोड़ करके होता है, उन जगहों को हमें अवॉइड करना चाहिए। फॉर इंस्टेंस शमशान घाट, शमशान से भी ज्यादा ग्रेवयार्ड। आपने देखा है कि हॉन्टेड मूवी सारी ग्रेवयार्ड में क्यों होती है, शमशान में क्यों नहीं होती है? क्योंकि शमशान में जब आप अग्नि देते हो तो ये जो डिसइंटीग्रेटेड वाइटल फ्रैगमेंट्स हैं ये नष्ट हो जाते हैं।
लेकिन ग्रेवयार्ड में वो नष्ट नहीं होते, वो हैंग करते हैं वातावरण में। तो वहाँ एक्चुअली एक वातावरण में एक बड़ी अजीब सी चीज़ होती है। मैं नहीं कहता हूँ डरना कहीं नहीं चाहिए, बेचारे भूत लोग तो वैसे ही भयभीत होते हैं। कभी डरना तो किसी चीज़ से नहीं चाहिए। जिसके अंदर ब्रह्म समाया है वो किससे डरेगा? भूत सामने आ जाए तो उसको कहना, भैया तुम शांति से रहो अपने वहाँ, तुम्हारी जगह, यहाँ क्या कर रहे हो? तो कहेगा, आपने पिक्चर नहीं देखी है राम से बाबा की। तो आप कहना हाँ देखी है, पर हमने असली पिक्चर बनाने वाले को देखा है। डर किस बात का? और वो तो रियली ये कुछ नहीं कर सकते, हानि। वो तो खुद डरे हुए हैं, बेचारे रो रहे हैं। देखा होगा सब पिक्चरों में, वो डरा क्यों रहे हैं? डरे हुए लोग डराते हैं दूसरों को, अशक्त होते हैं। तो इस, इसके पीछे क्या होता है? डिसइंटीग्रेटेड वाइटल। तो ऐसी जगहों पे अगर हम बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट करते हैं तो हम उससे प्रभावित होते हैं। दूसरी जगह कहाँ होती है? मार्केट प्लेसेस। मार्केट प्लेसेस में डिसइंटीग्रेटेड वाइटल कैसे आता है? आप देखेंगे वहाँ की चेतना कैसी होती है। एक होती है वहाँ पे लोग डिजायर डिजायर डिजायर, ये ले लूँ, वो ले लूँ, ये खरीद लूँ। तो डिजायर का एक पूरा जाल है उसमें, और वो डिजायर ढूंढ रहा है किसको मैं पकड़ूं, किसको नोचूं। तो आपकी जो चेतना है उसको विदाउट रियलाइजिंग, अनलेस कोई बहुत इंडिविजुअलाइज्ड व्यक्ति है, इंडिविजुअलाइज्ड व्यक्ति तो कासल है, वो कहीं चला जाएगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। नहीं तो वो चीजें आपको धीरे धीरे आपके शरीर के ऊपर पुल करती हैं। इसका आभास भी हम एक्सपीरियंस करते हैं। कैसे? आप मार्केट जा रहे थे, अचानक आपके मन में आता है ये ले लें, है ना? फिर आपकी नजर इस दुकान पे गई, फिर दूसरी दुकान पे गई। एक्सपीरियंस किया ना क्या हो रहा है? वो कोई चीज आपको पुल कर रही है। तो आपके प्राण तत्व जो डिजायर का है वो हमारे अंदर के फिजिकल बीइंग के कुछ कुछ, चाहे वो अणु क्यों ना हो, उनको पुल करता है और वो मिलके वायरसेस ये पूरे संसार में फैले। माँ इसके बारे में पूरा कहती हैं कि पेरिस की सिटी का एटमॉस्फेयर इतना खराब है। अब ये सभी बिग सिटीज का है। आपने ये नोटिस किया है कि वायरस मैक्सिमम कहाँ पे फैल रहा है? ओवर क्राउडिंग बिग सिटीज, क्योंकि वो सेंटर्ड कहाँ है? अराउंड डिजायर्स। तो वो डिजायर की जगहों पे अगर आप जाएँगे तो मार्केट प्लेस नहीं जाना, डर के कारण नहीं, ये एक अच्छी पॉलिसी है, जितनी जरूरत है उसके लिए जाना, फोकस्ड होके जाना। मुझे ये खरीदना है, गए एक दुकान में, आप आ गए। लेकिन अगर आप घूमने के लिए जा रहे हैं, तफरी करने के लिए, तो ये मॉल्स, सिनेमा हॉल्स, ये सब जगह ब्रीडिंग ग्राउंड होती हैं, रेस्टोरेंट्स, बिल्कुल जो जो चीजें, even religious places. Religious places में कैस, कौन सा वायरस घूमता है? वहाँ भी डिजायर का वायरस घूमता है। सासें मिलकर के कहती मेरी बहू इससे बुरी कोई नहीं है। बहू में मिलकर कहती मेरी सास देख रही है वहाँ पर खड़ी हुई, और सब देख रहे हैं एक दूसरे को। ये मंदिर नहीं, मंदिर मस्जिद सब जगह।
पूरी रिलीजियस प्लेसेस करप्ट हो गई हैं। भगवान मुझे ये दे दो, वो दे दो। क्या है रिलीजियस प्लेसेस में? डिजायर्स। तो आप तो चले आए, लेकिन वो डिजायर वहाँ घूम रही हैं, घूम रही हैं, घूम रही हैं। दूसरा व्यक्ति आया, वही डिजायर उसके अंदर आ गई। फिर आपने जाके, तो ये जो प्लेस, मैं ये नहीं कहता हूँ सारी, सारे स्थान ऐसे होते हैं, लेकिन ये करप्ट हो गई है ओरिजिनल फाइल। <clears throat> तो ये वे सारी चीजें, भोजन की जगह क्या होता है, क्या डिस्कशंस होते हैं, किन चीजों पे व्यक्ति टिका हुआ है, तो ये सारी स्थानों पे डिसइंटीग्रेटेड वाइटल फ्रैगमेंट्स रहते हैं और कोई भी वायरस इसको यूज कर सकता है अपने आप को कपड़ा वस्त्र पहनने के लिए। दूसरी चीज उसके पीछे होती है, श्री अरविंद बताते हैं सजेशन। सजेशन भी बड़ा स्ट्रांग है। अभी सबको सबके अंदर वायरस दिखाई दे रहा है। कोई एक छींक आ गई किसी को, आपको वो <laughs> लगता है कि ये अभी तो चोरों को बचने का सबसे अच्छा तरीका है, पुलिस पकड़ने आए तो छींक दो, <laughs> वो पास नहीं आएगा। यानी इतना, इतना अधिक सजेशन है इसका सारे वातावरण में कि, अम, आपकी मास्क थोड़ी सी ऐसे नीचे है तो लोग देख रहे हैं कि ये व्यक्ति वायरस लेके घूम रहा है, फैला रहा है। ये सजेशन का एक जाल बिछा हुआ है। आप प्रवेश करेंगे, आप बाहर निकलेंगे तो वो सजेशंस का वर्ल्ड है। और ऊपर से लोग आके आपको बोलेंगे, देखो तुम ये नहीं कर रहे हो, ये बहुत बुरी बात है, गलत बात। सजेशंस, हम उनके इंस्ट्रूमेंट बन रहे हैं इन फोर्सेस के, फॉल्सूट के, इनकॉन्शियंट के। तीसरी चीज होती है बैडविल। बैडविल क्या आती है, उसकी हम लोग बात कर रहे थे। मन के अंदर है कि इसको होना चाहिए, बाहर से हम बड़ा, अरे आपको भी हो गया, <laughs> उसके पीछे थॉट। आपने देखा है न्यूज आइटम होती बड़ी इंटरेस्टिंग, बहुत कुछ सीखते हैं हम। टीवी में एक न्यूज चल रही है, है ना, उसके नीचे आप देखेंगे कि कोई और न्यूज अंडर करंट में चल रही है, तो कभी-कभी आप कंफ्यूज हो जाते हो कि इसको देख के अगर आप इसको देखते हो तो आपको लगता है ये, ये क्या इंबैलेंस है, है ना। वहाँ दिखा रहे होंगे कि आज, अ, ईद मनाई गई या होली मनाई गई, नीचे चल रहा होगा ये टेररिस्ट मारे गए, तो आप सोचते हो कि ईद के दिन <laughs> टेररिस्ट मारे गए, होली के दिन कोई, because you know your mind works like that. इसको श्री अरविंद सावित्री में बताते हैं फिफ्थ कॉलमनिस्ट बैडविल। तो बैडविल कैसे काम करती है? अरे डॉक्टर साहब सुना आपको भी हो गया था, अंदर में आ रहा है, देखा, हम कहते थे ना <laughs> आपकी थ्योरी गलत है, हम कहते थे ना आप घूमे हुए ये होगा होगा। अब अगर आप उस बैडविल को स्वीकार कर लोगे ना तो you are gone, as they say you are a dead man.
जिस दिन आपने स्वीकार किया उसको तो वो एक्टिव हो जाएगी। यानी तीन लेवल पे ये एक्शन हो रहा है। तो फ़िज़िकल लेवल है जिसमें ये हाथ धोना वगैरह, पर माँ ने कहा था कि ये तुम्हें विश्वास है इसमें। बट सबसे बड़ी सुरक्षा होती है वो इनर कवच। आप हाथ धो रहे हो, <clears throat> वो ठीक है, धोना चाहिए, अच्छी बात है, सुचिता हर लेवल पे अच्छी बात है। लेकिन उससे भी अधिक आंतरिक सुचिता, आपने बाहर से तो हाथ धो लिए। कितने मेरे केस केसेस देखे हैं जहाँ पे लोग कहते हैं कि ना जाने कैसे हुआ, मैं तो सब चीज़ें सही कर रहा था। तो I feel like सही इसीलिए हुआ, क्योंकि आपको ये लग रहा था सब चीज़ें अगर मैं सही नहीं करूँगा तो खराब हो जाएगा। तो चेक लिस्ट आपने बनाई हुई है बीस चीज़ों की। अब एक चीज़ मिस हो गई, इसीलिए माँ का एक बहुत सुंदर प्रेयर में एक है कि and the will to want to do always the right thing acts like a bad will है ना? क्योंकि आपको अब आपने चेकलिस्ट बनाई है। अब आपका एक गड़बड़ हो गया कि आप जल्दबाजी में आपने या किसी व्यक्ति से मिले जिसका पास से गुजरे you must have noticed it कि आपने सब चेकलिस्ट में बना लिया, लेकिन आपने अपने कैलकुलेशन में अनएक्सपेक्टेड नहीं रखा था। तो आपने तो मास्क पहना, सब गुजर रहे थे। एक व्यक्ति बगल से गुजर गया अपना <laughs> हाथी की तरह मास्क उतारे हुए। अब before you could react social distancing वो चला गया। लेकिन सजेशन क्या आया, यार, ये तो इसने तो मास्क नहीं पहना था। आता है ना ये suggestion this is called how bad will acts अब ग्रेस है कि इन सब के बावजूद बहुत कम केसेस हो रहे हैं। <laughs> अगर देखा जाए 99 परसेंट जगत भय में जी रहा है, ग्रीड में जी रहा है। बैडविल का जगत जिसमें हर व्यक्ति दूसरे के लिए बैडविल रख रहा है। आप बाहर से कहते हो कि आपका, लेकिन कंपीट कर रहे हो कि उसके पास गाड़ी आ गई, मेरे पास क्यों नहीं है, उसका घर मेरे से बड़ा क्यों है। ये संसार की बैडविल जो भरी हुई है, लेकिन आप घर का जब वो करोगे ना, क्या बोलते हैं उसको, सेरेमनी, तो आएँगे लोग, अप्रिशिएट भी करेंगे, बहुत अच्छा घर है। लेकिन वाइफ या हस्बैंड, इसने कैसे बनाया ये इतना बड़ा घर, ज़रूर ये चोरी की कमाई होगी। लेकिन बाहर से सब अच्छा है, आपने प्रसाद भी लिया, सब लेके चले आए, लेकिन दिमाग में आपकी बैडविल है। तो ये बैडविल संसार में बहुत भरी हुई है। माँ कहती इग्नोरेंट गुडविल भी बैडविल होती है। जैसे एक डॉक्टर आएगा और आपको समझाएगा, देखो देखो तुम बहुत डेंजरस काम कर रहे हो, you will fall sick. अब उसने क्या किया, आपके अंदर भय डाल दिया, तो आपके अंदर बैडविल हो गई, आ गई। वो ignorant goodwill acts like a badwill. तो ये सब हमको कोरोना को नई दृष्टि से समझना है। हम ये नहीं कर सकते कि हम ये तो मान रहे हैं साइंटिफिक दृष्टि, लेकिन अब माँ हमको बचा लो। This is a wrong way. बचा लो के भी पीछे भयभीत हैं।
यस she will say वो करेंगी, वो एक अलग बात है कि वो जानती है हम अज्ञानी लोग हैं अज्ञान में, लेकिन राइट विजन, राइट अंडरस्टैंडिंग, ये पहला स्टेप है। <clears throat> तब आपकी राइट रिस्पॉन्स होगी। राइट रिस्पॉन्स क्या है? Faith, patience, endurance, quietude. Practice नहीं की है तो कैसे हम करेंगे अचानक? इनवर्डनेस, ये अवसर मिलते हैं बड़े सुंदर ढंग से। जब माता जी धम्मपद का वो पढ़ा रही हैं तो कहती हैं कि लोग जब उनको समय मिलता है थोड़ा सा, अक्सर लोग कहते हैं समय का अभाव है, समय का अभाव है। This is not true, 200% not true. समय का अभाव नहीं है, समय की प्रायोरिटी नहीं है। आपने किन चीजों को वैल्यू किया हुआ है। अगर आप वैल्यू करते हो कुछ देर बैठ करके इनर क्वाइट्यूड को, तो आप निकाल ही लोगे। अगर आपके अंदर यह है कि मुझे पढ़ना है, मुझे पता है कई बार सारे महर्षि अरविंद के वॉल्यूम्स पढ़े, एजेंडा पढ़ा, ये सब पढ़ा, तो कई लोग पूछते हैं कि आपने कब पढ़ा, तो मैं कहता हूँ यंग एज में ही पढ़ लिया था वो सब, अभी भी यंग हूँ ऐसे, लेकिन जब <laughs> चल तो पूछते कब पढ़ते थे, तो मैं जब बताता हूँ कि मैं बाथरूम में बैठ के पढ़ता था, लाइन में खड़े होके पढ़ता था, कोई चीज़ पहले क्यू होती थी, अब तो ये सब खत्म हो गया, क्यू का आनंद खत्म हो गया, ट्रेन में पढ़ता था, बस में बैठ के पढ़ता था। मेरी बैंगलोर टू पौंडीचेरी की सारी यात्राएँ एजेंडा के साथ हुई हैं। एजेंडा खत्म हो गया तो दूसरी किताबें, क्यों? क्योंकि you value, if you value, आप क्यों नहीं करोगे उसको? तो जब भी हमें कुछ समय मिलता है, और अभी एक सेंस में तो समय मिल रहा है हमें, तो हमें वो स्पेंड करना चाहिए in going within, in being quiet. जीवन क्यों है, कैसा है, ये तो कोरोना उस तरह से देखा जाए तो अच्छा कर रहा है, हम सबको थोड़ा भीतर की ओर कह रहा है। माँ कहती हैं कि जब डिफिकल्ट आवर्स आते हैं पृथ्वी पर, तो वो इसलिए आते हैं मनुष्य को ये सिखाने के लिए कि वो अपने अंदर जाकर के डिवाइन हेल्प का आवाहन करे। कोई चीज काम नहीं कर रही, वैक्सीन पता नहीं, ये पता नहीं, कोई इलाज नहीं है। एक इलाज है ना, हमने पढ़ा हुआ है मार्कंडे जी का, बाबा मार्कंडे का पेटेंट, हे महाकाल आपकी शरण में शरणागति, ये इलाज हम क्यों नहीं कर सकते? क्यों? क्योंकि फेथ नहीं है। हमको बाहर की चीजों में फेथ है, लेकिन इसमें फेथ नहीं है, फेथ का अभाव है। तो हमें ये इस अवसर को to learn to become quiet, to go inside. अच्छा है, बहुत सारी जगह जहाँ हम भागते थे वो नहीं भाग रहे हैं, तो it's a beautiful time to understand. हम पढ़ें महर्षि अरविंद ने क्या लिखा है इसके बारे में, सही प्रश्न पूछें, राइट कंटेम्प्लेशन। राइट कंटेम्प्लेशन ये नहीं है कि वायरस कब जाएगा, राइट कंटेम्प्लेशन है कि मनुष्य इस अहंकार जनित जीवन से बाहर कब निकलेगा।
राइट कंटेम्पलेशन ये नहीं कि न्यूक्लियर वार होगा कि नहीं होगा। राइट कंटेम्पलेशन ये है कि मनुष्य के अंदर जो युद्ध की टेंडेंसी है विनाश करने की, वो कब समाप्त होगी। राइट कंटेम्पलेशन ये नहीं है कि मैं क्या करूँ कि कोरोना से बचूं। राइट कंटेम्पलेशन है कि मैं क्या करूँ कि मैं भय से मुक्त हो जाऊँ। कोरोना से मुक्त होना ये इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि वो भेस बदल के आएगा, उसको बहरूपिया है। ऑलरेडी आप देखिए दस बारह म्यूटेशन हो चुके हैं, ओरिजिनल वाला नहीं रहा। तो राइट कंटेम्पलेशन, राइट अंडरस्टैंडिंग, ये धम्मपद में है ना, एट फोल्ड पाथ, माता जी उसमें बताती है। राइट रिस्पॉन्स, क्वाइट होकर के, जितने भी क्वाइट रिस्पॉन्स होते हैं उसमें शक्ति होती है। राइट रिएक्शंस, तो ये हम लोगों को रीसेट कर रहा है हमारा बैलेंस। हम बहुत अधिक बहिर्मुखी होकर जीवन जी रहे थे, बहुत अधिक डिजायर और ईगोसेंट्रिक जीवन जी रहे थे। तो ये हमें बाध्य कर रहा है जीवन के, जब व्यक्ति मृत्यु से कन्फ्रंटेड होता है ना, मृत्यु की संभावना से, तब वो अमृतत्व को खोजता है। जब वो ये सोच के चलता है नहीं मुझे तो मृत्यु नहीं आएगी, बगल वाले को आती है, <clears throat> तब क्या होता है, वो रिटायरमेंट के बाद सोचता है कि अरे हाँ मृत्यु तो मेरी भी आ सकती है, या कोई बीमारी होती है तब सोचता है। तो राइट कंटेम्पलेशन उस, उस समय क्या है, ये नहीं कि कंप्लेंट करना भगवान ने क्या ये संसार बना दिया, अच्छी अंधकार है। राइट कंटेम्पलेशन इज मैं क्या उपाय करूँ कि मैं मृत्यु से मुक्त हो सकूँ, अमृतत्व को प्राप्त कर सकूँ। और ये उपाय हैं हमारे यहाँ। अज्ञान से मुक्ति is to be free from suffering and pain. यही तो उपाय है, उपनिषदों में है, माताजी श्री अरविंद बताते हैं, सब जगह उपाय है। अचित अज्ञान अंधकार से मुक्ति। और अज्ञान यहाँ कोई इंटेलेक्चुअल अज्ञान की बात नहीं है। हम आइडेंटिफाइड हैं ईगो सेल्फ से, हम सो एंड सो हैं, दिस इज अज्ञान। यही तो स्फिंक्स का क्वेश्चन है, who are you. Vision of science में श्री अरविंद बताते हैं, वही हम लोग देख रहे हैं और वही उसी से हम लोग समाप्त कर सकते हैं। एक श्री अरविंद की पोयम है विजन ऑफ साइंस, उसमें बताते हैं, ये 1900 ऐसे कुछ लिखी है कि a hundred a century's progress was before my eyes. वो देख रहे हैं 100 वर्ष उसके भी आगे, और उसमें बताते हैं कि मैं देख रहा हूँ कि विज्ञान ने बहुत प्रगति कर ली है और उसके जो कार है, इंजन है, वो, अ, इस विद्युत ऊर्जा से चल रही है, नए प्रकार की ऊर्जाएँ हैं उससे चल रही है, यहाँ जा रहा है, वहाँ जा रहा है, जल के अंदर चला गया, आकाश को भेद गया, सब देख रहे हैं वो। और वहीं पर <clears throat> रिलीजन की देवी पीछे जा रही है। साइंस की एज के पहले क्या था, जिसको अनफॉर्चुनेटली कहते हैं कि ब्लाइंड ये वगैरह, वो, वो कहते हैं ना history written by the victors, ये, ये एग्जाम्पल है कि उसके पहले तो केवल अंधविश्वास था। तो रिलीजन की देवी को साइंस ने पछाड़ दिया है और वो रिलीजियस देवी का समय आ गया, वो जा रही हैं, पर जाते जाते वो साइंस को सचेत करती हैं और दिखाते हैं, श्री अरविंद बताते हैं कि इन दोनों का जो वार्तालाप हो रहा है, एक थर्ड स्पिरिट पीछे खड़ी हुई है।
धूमिल अवस्था में वो देख रही इन दोनों को कि ये दोनों का जब पहलवानों का जब हो जाएगा तब मैं प्रकट होंगी। तो रिलीजन जाते जाते साइंस को कह रही है, thou thinkest term and end for thee are not, but though thy pride is great thou hast forgot. एक चीज तुम भूल गई हो, विज्ञान। तुम सोचती हो कि तुम, तुम अल्टीमेट हो। The sphinx that waits for thee besides the way, all questions thou mayest answer but one day, her question shall await thee that reply, for they who cannot die. She slays them and their mangled bodies lie upon the highways of eternity. अगर स्फिंक्स का प्रश्न जो चिर प्रश्न है, तुमने सब प्रश्न उत्तर दे दिए, कोरोना वायरस क्या होता है, वैक्सीन क्या होती है, क्या होता है, सब कुछ प्रश्न दे दिए, सारे स्क्रिप्चर्स पढ़ लिए, लेकिन एक चीज का उत्तर नहीं है। उसी प्रकार जैसे एक शक्ति नहीं है, एक ज्ञान नहीं है, वो कौन सी शक्ति है, विल कम टू दैट. लेकिन पहले कौन, कौन सा प्रश्न है, चिर प्रश्न है। That reply for they who cannot die, she slays them and their mangled bodies lie upon the highways of eternity. Therefore, if thou wouldst live, answer first this one thing. Who art thou in this dungeon laboring? मैं कौन हूँ? क्या मैं एक एनिमल क्यूल्स हूँ, सेल्स हूँ? क्या मैं एक डिजायर हूँ? क्या मैं एक सरनेम हूँ? क्या मैं एक सीमित रिलीजन हूँ? Come out of that and discover. जिस दिन मनुष्य ये जान जाएगा कि वो तो साक्षात ब्रह्म है, मृत्यु उसके पास नहीं आ सकेगी। आएगी भी तो कहेगी सर चलेंगे, तो आप कह सकते हो कि थोड़ा रुक जाओ, काम है अभी मुझे थोड़ा और। सर कब आए? तो आप कहेंगे टाइम सो एंड सो, या आप कहेंगे माता जी से पूछना फिर आना, उनका दस का सिग्नेचर सील दिखाना, मैं चल पड़ूँगा। माँ कहेंगी तुम हो कौन, मेरा बच्चा है, मैं जाऊँगी। <laughs> तो ये answer first this one thing, who are thou in this dungeon labouring. और उसी प्रकार से जो सबसे बड़ी शक्ति है वो क्या है, सबसे बड़ा ज्ञान। सावित्री में, <clears throat> बट बिफोर सावित्री, कबीरदास जी कहते हैं, पोथी पढ़ी पढ़ी जग मुआ पंडित भया ना कोई। आपने सब किताबें पढ़ ली, पंडित नहीं बने उससे। वो इल्यूजन पंडित का अलग चीज है। तो फिर क्या पढ़ना चाहिए था? ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए।
जिस दिन आप प्रेम को समझ जाओगे, वो प्रेम वो नहीं है आई लव यू और एक सीमित, वो प्रेम जो शक्ति जो सारी सृष्टि में कार्य कर रही है, उस शक्ति को आप धारण करके अगर बोलोगे आई लव यू तो एक बहुत अलग चीज है, पर वो शक्ति धारण करो पहले। जब सावित्री कहती है सत्यवान को कि yes you are mine is in that Virat consciousness, boundless, तो पहले उस, उस शक्ति को, क्योंकि प्रेम ही वो शक्ति है जो अ-, अचित अंधकार, जहाँ से ये चीजें सपोर्टेड हुई हैं, अगलीनेस, मिजरी, ये सब चीजें कहाँ से आई हैं? श्री अरविंद कहते हैं इस अगलीनेस, इविल के रूट में फॉल्सहुड और इनकॉन्शियंट है। माँ से पूछा गया कौन सी शक्ति इसको स-, वो कर सकती है? माँ कहती है there is only one power and that is love. जिस दिन उस शक्ति को हमने, और उसका सबसे सुंदर माध्यम है to start with love all beings, better still love the divine, जो ओरिजिन है। ढाई आखर प्रेम का पढ़े से पंडित हो। और यही चीज हम देखते हैं कि मृत्यु सावित्री को कहती है, सावित्री तुम क्या प्रेम प्रेम कह रही हो, तुम्हें ज्ञान नहीं है, अटैचमेंट है, ये कोई प्रेम प्रेम कुछ होता नहीं है, ये तो बेड़ियों में बांधता है, इस बेड़ी से मुक्त हो जाओ। ये क्या सत्यवान के पीछे तुम पड़ी हो, सत्यवान को किनारे कर, ये तो क्षण भंगुर चला, यही सब सुनते आते हैं ना हम लोग, बाबा जी बड़ी बड़ी मालाएँ पहन करके बोलते हैं इससे डिटैच हो जाए, ये माया है माया है, फिर आप उनके फुंडी में माया डालते हो, वो कहते हैं हम हेल्प कर रहे हैं आपको डिटैच होने के लिए। ये ज्ञान नहीं है, ये तो मृत्यु ज्ञान का ज्ञान है। तो वो कहती है मृत्यु, no, when thou hast known thou shalt cease to love. Savitri क्या उत्तर देती हैं? I know that knowledge is a vast embrace, when I have loved all then I shalt know. नमस्ते।
तू ही सागर, तू ही सागर है, तू ही किनारा, ढूंढता है तो किसका सहारा, ढूंढता है तो किसका सहारा।